नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Jharkhand sahayak acharya की परीक्षा जो हाल ही में समाप्त हुई है वन टू फाइव की, उसमें कैटेगरी वाइज कितने अभ्यर्थी शामिल हुए थे और कैटेगरी वाइज कितने सीट्स अवेलेबल हैं और जो एक्सपेक्टेड अनुमानित कटऑफ है वो कितना जा सकता है। दोस्तों, ये जो आंकड़ा है बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से निकाली गई है, ये कोई ऑफिशियल डाटा नहीं है, लेकिन काफ़ी साइंटिफिक वे में इसको निकाला गया है और आंकड़े इसके काफ़ी हद तक सही हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, जो एक अखबारों में जो न्यूज़ छपे थे उसके अनुसार जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट थे वन टू फाइव में, वो करीब इकतीस हज़ार लोगों ने इस फॉर्म को अप्लाई किया था। वन टू फाइव के लिए इकतीस हज़ार लोगों ने अप्लाई किया था, लेकिन जो इकतीस हज़ार लोग अप्लाई किया था इसमें सभी लोग एग्ज़ाम में शामिल नहीं हुए थे, क्योंकि बहुत लोगों ने फर्जी तरीके से फॉर्म को भर दिया था, एलिजिबल नहीं थे, फिर भी उन्होंने फॉर्म को भर दिया था। बहुत कोई अदर स्टेट वाले भी फॉर्म को भर दिए थे। तो इस तरह से इकतीस हज़ार में लगभग छब्बीस से सत्ताईस हज़ार लोग ही इस परीक्षा में शामिल हुए हैं। तो छब्बीस हज़ार में लगभग मान लिया जाए कि पाँच से छः हज़ार लोग पैर पारा टीचर थे। तो इस तरह से देखा जाए कि total number of candidate non para category में लगभग बीस हज़ार कैंडिडेट नॉन पारा कैटेगरी में शामिल हैं। और हमारे पास सीट कितने अवेलेबल हैं? Total number of seat in non para category पचपन सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ सीट अवेलेबल है नॉन पैरा के लिए, और पैरा टीचर्स के लिए भी पचपन सौ सीट करीब करीब अवेलेबल है। इसके बाद हम ये जो पचपन सौ सीट है इसको हम कैटेगरी वाइज बांट देते हैं कि रिजर्वेशन के अनुसार इसको कैटेगरी वाइज बांट देते हैं। तो दोस्तों, अनरिजर्व कैटेगरी में लगभग फोर्टी परसेंट सीट है और इसमें सभी जो सभी वर्ग के कैंडिडेट इस कैटेगरी में आ सकते हैं। तो अनरिजर्व कैटेगरी में कुल नंबर ऑफ सीट कितना है? लगभग पचपन सौ का चालीस परसेंट कितना होता है? बाईस सौ। उसी तरह ओबीसी, बीसी वन और बीसी टू मिला के कुल चौदह परसेंट आरक्षण है। तो इस तरह से ओबीसी में कुल सीट है सात सौ सत्तर। उसी तरह ईडब्ल्यूएस में पाँच सौ पचास सीट अवेलेबल है। एससी कैटेगरी में पाँच सौ पचास सीट अवेलेबल है। उसके बाद एसटी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा सीट अवेलेबल है और वो कितना है? एक हज़ार चार सौ तीस अवेलेबल है। दोस्तों, इसके बाद हम देखते हैं कि कैटेगरी वाइज कितने कैंडिडेट एग्ज़ाम में शामिल हुए हैं।
तो दोस्तों अनरिजर्व कैटेगरी में देखा जाए तो झारखंड में बहुत कम ही लोग अप्लाई करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी में, और बहुत कोई किए भी होंगे अदर स्टेट वाले तो वो एग्ज़ाम या तो एग्ज़ाम नहीं दिए थे या उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो अनरिजर्व कैटेगरी में मान लेते हैं कि करीब करीब 500 लोग भरे होंगे या इससे भी कम हो सकता है, तो 500 से हज़ार के बीच हम मान लेते हैं, लेकिन ये इससे भी कम आंकड़ा हो सकता है अनरिजर्व कैटेगरी में फॉर्म भरने वालों को, क्योंकि जो जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं वो ज़्यादातर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ही फॉर्म को अप्लाई करते हैं। अनरिजर्व में अप्लाई करने वाले ज़्यादातर अदर स्टेट वाले होते हैं, लेकिन अदर स्टेट वाले अभी झारखंड में अलाउड नहीं हैं। उसी तरह दूसरी देखते हैं, दूसरा ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी में बीसी वन और बीसी टू दोनों मिला के चौदह परसेंट सीट है रिजर्व, लेकिन इसमें जो कैंडिडेट की संख्या है बहुत ही ज़्यादा है। दोस्तों अब झारखंड की जनसंख्या को भी देखें तो यहाँ पर जो ओबीसी कैटेगरी की जो जनसंख्या होगी लगभग 50 से 55 परसेंट के आसपास यहाँ ओबीसी कैटेगरी की जनसंख्या है। और और यहाँ पर पूरी संभावना है कि जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं बीस हज़ार, उसमें 50 से 60 परसेंट जो फॉर्म गए होंगे वो ओबीसी कैटेगरी के ही गए होंगे। तो इस तरह से ओबीसी कैटेगरी में दस हज़ार से बारह हज़ार लोगों ने अप्लाई किया है फॉर्म, और जबकि आपके पास सीट अवेलेबल है 770। उसी तरह ईडब्ल्यूएस में लगभग 2000 से 2500 लोगों ने अप्लाई किया है और एससी कैटेगरी में 1500 से 2000 लोगों ने अप्लाई किया है और एसटी कैटेगरी में लगभग 3000 लोगों ने इस फॉर्म को अप्लाई किया है। अब हम देखते हैं कि किस वर्ग में कितना फाइट है। कैटेगरी वाइज हम जानेंगे कि किस वर्ग में कितना फाइट है। हम एसटी से ही शुरुआत करते हैं। एसटी कैटेगरी में कुल 1430 सीट है और जो नंबर ऑफ अभ्यर्थी है वो लगभग 3000 या इससे भी कम हो सकते हैं। आप कह सकते हैं कि 2500 से 3000 के बीच यहाँ पर अभ्यर्थियों ने अप्लाई किया है एसटी कैटेगरी में। तो यहाँ पर अब देखा जाए कि पर सीट जो है वो सिर्फ दो कैंडिडेट का ही फाइट है। पर सीट एक सीट में सिर्फ दो लोगों का फाइट है या इससे भी कम हो सकता है, डेढ़ या दो कैंडिडेट का फाइट है। तो हम देखेंगे कि एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है बहुत ही कम जाने वाला है। लगभग 45 से 50 परसेंट जिनका मार्क्स आ जाएगा उनका आराम से एसटी कैटेगरी में सिलेक्शन हो सकता है। तो एसटी कैटेगरी का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है one thirty five to one forty five तक जा सकता है एसटी कैटेगरी में। उसके बाद हम देखते हैं एससी कैटेगरी का। तो दोस्तों S S S C category में 550 सीट अवेलेबल हैं और जो नंबर ऑफ़ कैंडिडेट हो सकते हैं 1500 से 2000 के बीच। तो इसमें जो फाइटिंग है पर सीट पर वो तीन कैंडिडेट का हो सकता है। एक सीट पर तीन कैंडिडेट का फाइट है और इसका जो एक्सपेक्टेड कटअप है 150 से 155 के बीच जा सकता है। उसके बाद E W S E W S में भी 550 सीट हैं और इसमें जो अप्लाई करने वाले कैंडिडेट हो सकते हैं 2000 से 2500 के बीच में। और इसमें पर कैंडिडेट जो फाइट है, एक कैंडिडेट पर 4.5 या चार या इसको पाँच ही मान लीजिए, एक सीट पर पाँच कैंडिडेट का फाइटिंग हो सकता है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में। और यहाँ पर जो कटअप जाएगा 170 से 180 तक जा सकता है। दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो कसमकस और लड़ाई है वो ओबीसी कैटेगरी में होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर बी सी वन और बी सी टू दोनों कैटेगरी मिलाकर कुल आपका मात्र चौदह परसेंट ही आरक्षण है और कुल 770 सीट ही आपके पास अवेलेबल है ओबीसी कैटेगरी में। और कैंडिडेट हैं दस हज़ार से बारह हज़ार। तो आप इसको बारह हज़ार में सात सौ सत्तर को डिवाइड करते हैं तो लगभग एक सीट में पंद्रह कैंडिडेट का फाइटिंग है। एक सीट में पंद्रह कैंडिडेट, जो कि बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों, और बहुत ही ज़्यादा आपको इसमें फाइटिंग देखने को मिलेगा ओबीसी कैटेगरी में। और इसका जो कट ऑफ़ है 190 से 205 तक इसका कट ऑफ़ जा सकता है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर जो अनरिजर्व सीट हैं, यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी में फॉर्म भरने वाले नहीं के बराबर हैं, तो इधर के जो कैंडिडेट कैटेगरी वाले हैं, इनका जो अच्छा मार्क्स जिनका आएगा वो सारे अनरिजर्व कैटेगरी में आ जाएँगे। तो ये एक राहत की बात है जितने भी ओबीसी वाले स्टूडेंट हैं। मान लीजिए इसमें 2200 सीट में चार पाँच सौ को छोड़ दिया जाए और बाकी ओबीसी वाले इन सीटों को में कब्जा जमा लेते हैं, तो लगभग एक सीट पर पाँच लोगों का फाइट हो सकता है। यदि अनरिजर्व कैटेगरी वाले सारे मतलब लगभग चार पाँच सौ सीट को घटाकर सत्रह अठारह सौ सीट पर यदि कब्जा कर लेते हैं और बी सी वन और बी सी टू वाले, तो एक सीट पर पाँच लोगों का फाइट हो सकता है। और इनको यही करना ही होगा, क्योंकि अपने कैटेगरी में तो बहुत ही कम सीट हैं, एक सीट पर पंद्रह कैंडिडेट का फाइट है अपना कैटेगरी में, तो इनको अनरिजर्व का सीट लेना ही पड़ेगा, नहीं तो कोई उपाय नहीं है। बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग है। और ओबीसी का जो cut off, expected cut off जा सकता है 190 से 205 तक इसका जा सकता है।
और दोस्तों अनरिजर्व का जो कटअप जाएगा और ओबीसी का, उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा, दो चार नंबर या पाँच नंबर का फ़र्क देखने को मिलेगा। और इसका एक्सपेक्टेड कटअप 205 से 215 तक जा सकता है। तो दोस्तों ओबीसी वाले जो स्टूडेंट हैं उनमें उनको उन मतलब उनमें उस कैटेगरी में बहुत ज़्यादा फाइटिंग है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट्स मतलब आधे से जो अधिक अभ्यर्थी हैं वो बी सी वन और बी सी टू कैटेगरी के ही यहाँ पर अप्लाई किए हैं। तो उनके लिए बस एक राहत की बात है कि जो अनरिजर्व कैटेगरी में है उसमें बहुत कम फॉर्म अप्लाई हुआ है, तो उन सीटों को में अपना कब्ज़ा जमा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।